अस्सलामुअलैकुम भाइयों, बहनों और दोस्तों, आज फिर से हम आपके लिए लेकर आए हैं आलू की बहुत क्रंची और बहुत ही फटाफट से बन जाने वाली रेसिपी। ये खाने में बहुत लजीज और बहुत टेस्टी होती है। आप इसे घर पे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे बनती है। हम ले लेंगे तीन उबले हुए आलू। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं अगर आपको ज़्यादा बनानी है तो। अब हम इसे एक कद्दूकस से ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से। फिर हम, आपके पास वो कद्दूकस ना हो तो आप किसी चीज़ से दबा कर भी कर सकते हैं। इसमें नमक डाल देंगे, काली मिर्च डाल देंगे, कुटा लाल मिर्च डाल देंगे और सूखा मिर्च भी और थोड़ी धनिया भी और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल देंगे, फिर एक और चम्मच डाल देंगे। फिर हम ऑयल डाल देंगे इसमें ताकि ये आपस में एक दूसरे में चिपक जाए। ये सब डालने से टेस्ट भी अच्छा आएगा और इसके पकाने के बाद कलर भी अच्छा आएगा और दिखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। फिर हम इसे हाथों से मिक्स कर लेंगे अच्छे से, जैसे आटा गूंथते हैं वैसे। देखिए सॉफ्ट हो गया है। इसमें फिर से ऑयल लगा देंगे थोड़ा सा। अच्छे से ऑयल लगाने के बाद हम एक हुलसा लेंगे या फिर आप जहाँ पे भी रोटी बनाते हो वहाँ पे ऑयल लगा दें कायदे से, ताकि जो हमारी आलू के भरता है वो चिपके ना। फिर हम इसको इस तरह से हाथों की मदद से दबा लेंगे। फिर से हम ऑयल लगा देंगे, मतलब हमने कम लगाया तो वो चिपक रहा था। फिर फिर हम इसे बेलन की सहायता से अच्छे से बेल लेंगे, जैसे हम रोटी को बेलते हैं। ज़्यादा नहीं बेलना कि टूट जाए। फिर हमारे पास कोई स्केल वगैरह हो तो हम उससे इसको बराबर करके साइज़ इसका एक कर लेंगे। फिर अब हम एक कटर लेंगे और इससे इसको शेप देकर काट लेंगे। अगर आपके पास कटर ना भी हो तो आप छुरी की मदद से इसे कट कर सकते हैं। देखें कितने अच्छे से कट हो गया। देखें अब आपके पास ना भी हो तो आप छुरी की मदद से अच्छे से कट कर सकते हैं। फिर हम इसे एक शेप में कट कर लेंगे।
ये ऐसे कट नहीं हो रहा था तो हमने सोचा कि हम स्केल से कट कर लें। ये एक शेप में कट हो चुका है। अब हमने एक जगह तेल गर्म होने के लिए रख दिया था, वो गर्म हो चुका है तो हम इसमें अपने आलू के चिप्स को डाल देंगे। डालने के बाद हम ब्राउन होने तक इसको पकाएंगे। ये देखिए, अब हम इसे दोबारा तल देंगे क्योंकि दोबारा तलने से ये थोड़े से क्रंची हो जाते हैं। तो हमारे आलू के चिप्स बन के तैयार हैं। आज मेरी अम्मी थी नहीं तो हमने सोचा कि हम बना कर डाल दें, वो भी खुश हो जाएंगी। देखिए कितना अच्छा बना है। आप एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि ये कैसा बना है। और हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामुअलैकुम।